So hello friends good morning बहुत ही quick update जो है आप सब लोगों भी बहुत ही जरूरी है जानना इसलिए में time से पहले जो है आपको ये video दे रहा हूँ बैसे तो start is start में ये video आदेती है हमरी तीसरी video बट ये quick update है क्योंकि बहुत सारे लोगों को जो problems आ रही है क्योंकि उनका ofounders.net में back office open नहीं हो रहा है बहुत सारे लोगों का तो उसके regarding ये बहुत ही quick update अभी Chris Johnson सर ने सभी के पास भेज दी है और ये quick update में उन्होंने लिखा है कि जिल लोगों का भी reset password करने के बाद back access code नहीं आपा रहा है या फिर उनका computer generated password नहीं आ पा रहा है या फिर password आ भी रहा है तो वो काम ठीक से नहीं कर पा रहा है तो अब उन्होंने एक बहुत ही अच्छी update ये दिये है कि all emails have been whitelisted 100% जी हाँ all emails have been whitelisted 100% and reboot, refresh and try again इसमें उन्होंने साब साब बताया है कि आपका जो Gmail account है I mean जो आपका Gmail application है आपके phone में उस application को आपको तुरंथ वहाँ पे पहले update करना है क्योंकि बहुत सारी लोग update रही करते हैं दूसरा उन्होंने ये कहा है कि उसको अपने phone को reboot करना है restart करना है switch off करके दुवारा से on करना है ये दोनों काम ध्यार रगना पहले अपने Gmail जो आपका application बना हुआ है आपके phone में उसको play store में जाना है वहाँ पे Gmail टाइप करना है तो वहाँ पे update लिखके आ जाएगा उसको आप update कर लें क्योंकि कुछ Gmail हो या कोई भी application हो उसमें कुछ भी update होता रहता है कोई भी चीज़ घढती है, बढ़ती है कोई भी चीज़ होती है तो उसे हमें update कर लेना है उसके बाद अपने phone को restart कर लेना है उसके बाद आपको restart करने के बाद में अपना वही activity करनी है अपने उस web browser पर जाना है browser पे जाने के बाद में आपको अपना वही reset वाला option उस पे click करना है अपना email डालना है और email डालने के बाद में आपको अपने access code आ जाएगा उसको डालना है फिर आपका reset वाला password आ जाएगा तो ये आपको बहुत ही जल्दी हांसे कर लेना है ये काफी लोगों के सामने दिक्कत आ रही है जिसकी वजय से हम आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं क्योंकि वो ecosystem में enter नहीं हो पा रहे हैं आई ओप आप इस activity को तुरंत करेंगे फोरन करेंगे और जैसे ही आपका ये activity हो जाएगी और आप अपने back office में चले जाएंगे उसकी बाद आपको omil बनाने वाली जो प्रिक्रिया है उस पे आपको चले जाना है और उसको देजने के लिए या आपको omil कैसे create करना है आप हमारे channel पे जा सकते हैं वहाँ पे omil की पूरी की पूरी playlist बनी हुई है वहाँ पे आपको सारी की सारी वीडियो मिल जाएंगे thank you so much we are in it to win it